अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel cook and travel with Bismillah. आज हम आप लोगों के साथ एक ऐसी Strawberry recipe share करने जा रहे हैं जो बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होती है, बहुत ही मज़े की बनती है और आप इसे जो है आसानी से घर पे बना सकती हैं। बच्चों की फ़ेवरेट तो है ही है, इसके साथ ही साथ ये बड़ों की भी बहुत ज़्यादा फ़ेवरेट है। तो जी ये है ragda chaat. Ragda chaat हमने कई तरीके से बनाई है, आज हमने इसमें दिया है कुछ थोड़ा सा ट्विस्ट। तो जो है इसको देखते हैं कि इसको कैसे बनाते हैं। तो इसको जो है आप लोग ज़रूर से ट्राई करें, इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। और जो है आप इसे अगर बना करके आप इसको रख लें और अगर आपके यहाँ कोई गेस्ट वगैरह आते हैं तो आप इसको जो है वो उनके सामने सर्व कर सकते हैं। तो आइए देख लेते हैं कि इसको कैसे बनाते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम तैयार करेंगे एक मसाला। तो यहाँ पर हमने ले लिया है एक मिक्सी का जार, इसमें हमने डाल दिया है अदरक, लहसुन, हाफ टी स्पून ज़ीरा। इसी के साथ में हमने ली हैं दस से बारह लौंग है और जो है आठ से दस आ, आ, काली मिर्च है, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा है और इसी के साथ में हमने ली हैं चार से पाँच सफ़ेद इलायची। थोड़ा सा पानी डाल करके हम इसका एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। इधर जो है वो हमने एक ले ली है कढ़ाई, इसको हमने रख दिया है गैस पे और गैस जो है वो हमने ऑन कर दी है। अब हमने इसमें ऐड करा है मस्टर्ड ऑयल। तो यहाँ पर हमने थ्री टेबल स्पून जो है वो मस्टर्ड ऑयल का यूज़ करा है। आप जो भी कोई कुकिंग कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं आप वो जो है इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ऑयल में से धुआं निकलने लगा है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो मसाला हमने जो है वो ग्राइंड करके रखा था वो हम इसमें डाल देंगे और इसी के साथ में हम इसमें डालेंगे पाउडर्ड मसाले। तो सबसे पहले हमने इसमें डाला है one teaspoon coriander powder, half teaspoon जो है वो डाला है टर्मरिक पाउडर। इसी के साथ में हमने डाले हैं half teaspoon chilli flakes और फिर जो है इनको डाल करके हमने अच्छे से कर लिया है मिक्स। और मिक्स करने के बाद में हम जो है इसको अच्छे से भून लेंगे। नमक जो है वो हमने इसमें नहीं डाला है क्योंकि नमक हमने जब मटर बॉईल की है तब हमने उस टाइम पर उसमें नमक डाल दिया था। तो अगर आपको कम लगे तो आप मटर इसमें जो है वो ऐड करने के बाद आप इसमें जो है वो टेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मटर को हमने सिर्फ पानी और नमक डाल करके हमने इसको बॉईल करा था। थोड़ा सा एक चुटकी भर इसमें बेकिंग सोडा डाल दिया था। मटर अच्छे से बॉयल हो गई है। तो अब हम इधर जो है ये देखिए मसाला जो है वो हमारा भुन गया है अच्छे से, ऑयल जो है वो सेपरेट हो गया है। तो अब हम इस स्टेज पर इसमें ऐड करेंगे मटर, जो हमने आ, मटर बॉयल करके रखी हुई है वो हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे ये देखिए इस तरीके से जो है वो हम डाल देंगे सारी मटर इसमें। और मटर डाल करके देखिए मटर जो है अभी जो है वो थिक है तो हम इसमें पहले डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी जो है वो हम इसमें डालेंगे और फिर हम इसको मिक्स कर लेंगे। जितनी हमें पानी की नीड होगी उसी हिसाब से हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने लगभग जो है वो हाफ ग्लास पानी का इसमें यूज़ करा है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद में अगर हमें जो है वो कम लगेगा तो फिर हम इसमें और ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे ये देखिए अच्छे तरीके से सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे ताकि मसाले जो है वो मटर में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं।
और इसके बाद ये देखिए यहाँ पे जो है वो मटर में पानी हमने ऐड कर दिया, तो हाफ़ ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी इसमें जो है वो यूज़ हुआ है। और इसमें जो है वो आने लगी है बॉयल, आप देख सकते हैं अच्छे से इसमें बॉयल आ जानी चाहिए बस। फिर अब हम यहाँ पर जो है गैस बंद कर देंगे और गैस बंद करने के बाद इसको हमने निकाल ली है एक सर्विंग प्लेट में। आप किसी भी चीज़ में निकालनी है, सर्विंग बाउल या सर्विंग प्लेट में। और अब हम जो है इसकी करते हैं प्लेटिंग। तो यहाँ पर हमने ऊपर से इसमें डाल दी है कटी हुई प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्च। इसके बाद हमने इसमें डाली है धनिए पुदीने की जो है वो चटनी, हरी चटनी। और इसी के साथ हमने इसमें डाली है इमली की, इमली और गुड़ की खट्टी मीठी चटनी। आप जो है वो चटनी अपने हिसाब से जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं। ज़्यादा मीठी पसंद है तो ज़्यादा डालें, खट्टी ज़्यादा पसंद है तो खट्टी आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए हमने इस तरीके से पहले हमने इसमें डाली है खाली खट्टी और उसके बाद में फिर हमने इसमें डाल दी है इमली की खट्टी मीठी चटनी। इसके बाद ऊपर से हमने इसमें डाला है नमक और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जो है वो स्प्रिंकल करेंगे चाट मसाला, थोड़ा सा मिर्च का जो पिसी हुई मिर्च है वो। ऊपर से फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कटी हुई प्याज। और जी ये लीजिए हमारी जो है मज़ेदार सी फटाफट से बन करके हो गई है ये ragda chaat तैयार। तो आप लोगों को जो है वो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में। और अगर न्यू है मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको आने वाली मेरी हर वीडियोस की नोटिफिकेशन आराम से मिल सके। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।